हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में बेसिक कैलकुलेशन के बारे में बताऊंगा, क्योंकि बेसिक कैलकुलेशन काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। अगर आप बैंक, एसएससी या फिर रेलवे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे तो आपके लिए बेसिक कैलकुलेशन काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से आपको बहुत सारे समय को सेव कर सकते हैं, जिससे इस समय को आप किसी दूसरे क्वेश्चन में जो आपके लिए टफ हो, टाइम कंज्यूमिंग हो, उसमें आप इसको इस टाइम को एडजस्ट कर सकते हैं। या फिर अगर आप बैंक की तैयारी कर रहे होंगे तो आपके लिए बेसिक कैलकुलेशन काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बैंक एग्जाम में प्री में सिंप्लीफिकेशंस के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसलिए आपको ये इम्पोर्टेंट है। तो चलिए, ये हमारा पार्ट 1 है, ये मल्टीपल्स पार्ट में वीडियो आएंगे। तो चलिए, फर्स्ट में है स्क्वायर उस नंबर को करना है जिसका unit digit 5 होगा। जैसे देखते हैं, सपोज कर लेते हैं 25 है, हमें इसका स्क्वायर मतलब देखते ही आंसर लेना है, मतलब बहुत ही कम सेकंड में इसको आंसर करना है। जैसे क्या होता है, ये 5 है लास्ट डिजिट, तो 5 का स्क्वायर 25 होता है, और 2 है, 2 में 1 हमको जोड़ देना है, मतलब 2, 2 में 1 जोड़ने के बाद 3, इन दोनों का जो प्रोडक्ट आएगा उसको हम यहाँ पे लिख देंगे, मतलब 25 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 625। तो चलिए दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल सपोज कर लेते हैं, हम 45 को स्क्वायर करते हैं। ठीक है, जस्ट सेम प्रोसेस, 5 का स्क्वायर 25, ये 4 है तो 4 प्लस 5, सॉरी 4 इंटू 5, मतलब 4 में 1 जोड़ के उसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 20। इस तरह से कोई भी क्वेश्चन रहेगा आप उसको स्क्वायर का जिसका एंडिंग 5 से होता हो। सपोज कर लेते हैं आपको 95 है, 95 का स्क्वायर करना है, तो क्या कर लेंगे हम, 25, 9 में 1 जोड़ देंगे 10, तो कितना जाएगा 90, मतलब 925, इसका 95 का स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, एक और एग्जांपल लेके दिखा देता हूँ मैं आपको।
सपोज कर लेते हैं यहाँ पर 115 है, इसका स्क्वायर कैसे करेंगे, तो 5 का स्क्वायर 25, 11 एवं 11 में 1 जोड़ देंगे 12, 11 12 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा ये। देखिए 11 से मल्टीप्लाई करने का क्या रूल है, 2 3 1 132, यानी इतना आपको 115 का स्क्वायर करने के बाद आपका आ जाएगा। ठीक है, 11 से प्रोडक्ट का रूल्स होता है कुछ, उसको हम मैं अगले पार्ट में लेकर के आऊँगा तो मैं उसको बता दूंगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। आगे क्या करना है, अगर कोई नंबर है, सपोज कर लेते हैं 1 1, इसका स्क्वायर करना है तो क्या करना है, जितने टाइम्स 1 है उतने टाइम्स नंबर लिखें। जैसे सपोज करते हैं 2 टाइम्स 1 आया है, 1 2 2 हो गया, 2 के बाद फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में इसको हम लिखते चले जाएंगे, मतलब ऐसे लिख सकते हैं। जैसे सपोज कर लेते हैं 1 2 3, इसका स्क्वायर करना है, 111 का स्क्वायर करना है तो क्या हो जाएगा, 1 कितने बार आया है, 3 बार, तो 1 2 3, ठीक है, 3 तक 3 तक लिख देंगे, फिर 3 से उल्टे गिनेंगे 2 1, मतलब इसका स्क्वायर इतना हो जाएगा। ठीक, सपोज कर लेते हैं 1 4 बार आया है, इसका स्क्वायर करेंगे, 1 4 बार है तो 1 2 3 4, फिर 4 से उल्टे गिनेंगे 3 2 1, मतलब 1 से कितनों भी रहेगा तो उसको आप स्क्वायर सेकेंड में भी कर सकते हैं। तो चलिए आगे है हमारा मल्टीप्लिकेशन करना है 25 से किसी भी नंबर को। सपोज कर लेते हैं हमारे पास 16 दिया हुआ, इसको मल्टीप्लाई करना है 25 से। तो देखिए आपको अगर कहा जाए 100 से 5 को मल्टीप्लाई करना है, आप आसानी से कर सकते हैं। 100 को 1000 को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करना आसान होता है, तो इसलिए क्या करेंगे हम लोग इसमें इसको 100 में कन्वर्ट कर देंगे, मतलब 25 में 100 कब आएगा जब इसको 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो मतलब 16 है तो क्या कर लेंगे हम 4 इंटू 4 हो गया, इसको 4 दे देंगे, इसको कितना हो जाएगा 100, यानी ये कितना हो जाएगा हमारा 400। इस तरह आपको प्रैक्टिस करेंगे तो आप इसको ओरली भी सॉल्व कर सकते हैं। जैसे एक और एग्जाम्पल दिखा देता हूँ मैं आपको। सपोज कर लेता हूँ 84 है, इसको मल्टीप्लाई करना है 25 से, तो क्या कर सकते हैं हम 4 से मल्टीप्लाई कर दीजिए और इसको 4 से डिवाइड कर लीजिए, 21 टाइम में कट जाएगा, तो कितना होगा 2100। मतलब या फिर जो नंबर ऐसा भी हो सकता है जो 4 से न डिविजिबल हो। सपोज कर लेते हैं आपको यहाँ पर आ गया 30, इसको हमें करना है 25 से मल्टीप्लाई। तो क्या कीजिए आप, इसको आप 2 दे दीजिए, तो ये कितना जाएगा 15, ठीक है, ये 2 ही दिए हैं, 2 और देना है तो 15 का आधा कर लेंगे, 7.5 इंटू 100, तब कितना जाएगा 750। तो इस तरह से आप 25 से कोई भी नंबर होगा तो आप उसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। चलिए एक और एग्जांपल एक दिखा देता हूँ मैं आपको। सपोज कर लेते हैं 33, इसको करना है मल्टीप्लाई 25 से, ठीक है। अगर 25 का टेबल आता है तो आसानी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, अगर नहीं तो आप क्या करेंगे, इसको आधा कर लीजिए या फिर इसको 4 से डिवाइड कर लीजिए और इसको 4 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। सपोज करते हैं 16.5 आया, ठीक है। फिर इसको आधा कर लीजिए, कितना जाएगा 8.25, और इस पर 2 जो देंगे तो डेसिमल हट जाएगा, कितना हो जाएगा 825। तो इस तरह से आप इसको मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। सेम रूल्स डिवीजन में भी अप्लाई होगा। सपोज कीजिए किसी भी नंबर है, सपोज करते हैं 16 को 25 से डिवाइड करना है, तो 100 से किसी भी नंबर को डिवाइड करना आसान है। सपोज कर लेते हैं इसको हम 4 से मल्टीप्लाई, 4 से यहाँ पे मल्टीप्लाई, तो आपको कितना हो जाएगा 64 को 100 से डिवाइड करना, मतलब 2 डिजिट के बाद डेसिमल 6 4.0, ठीक। और एक एग्जाम्पल देख लीजिए, सपोज कर लेते हैं आपके पास 98 है, इसको डिवाइड करना है 25 से, सीधा क्या करना है 4 से मल्टीप्लाई, इधर भी इधर भी। 94 8 को 4 से मल्टीप्लाई कर लीजिए कितना हो जाएगा, 400 में से 8 को घटा दीजिए तो 392 बाई 100, मतलब 3.92। तो इस तरह से आप किसी भी क्वेश्चन को 20 मतलब मल्टीप्लिकेशन को 25 से मल्टीप्लाई और डिवाइड इस रूल को अप्लाई करें, क्योंकि आपको लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी ये बेनिफिट होगा। तो चलिए ये पार्ट 1 हमारा था, नेक्स्ट पार्ट हम बहुत जल्दी इस चैनल पर लाऊंगा। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।